अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel Digital Kashmaila. I hope and pray कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी होंगे मज़े से अपनी लाइफ गुजार रहे होंगे। आज हम पढ़ेंगे course code PSY402 Experimental Psychology का lecture 2 and that is theories in scientific psychology. Scientific psychology में थ्योरीज को हम स्टडी करेंगे। इसमें सबसे पहले हम ये देखते हैं कि थ्योरी क्या है। बेसिकली थ्योरी है क्या? Set of related statements that explains a variety of occurrences. बहुत से होने वाले वाकयात को आप चंद स्टेटमेंट्स में एक्सप्लेन कर देते हैं, उनकी वजाहत कर देते हैं, ठीक है, उसे कहा जाता है थ्योरी। अब यहाँ पर कुछ पावरफुल थ्योरीज भी होती हैं। अब पावरफुल थ्योरीज क्या होती हैं कि कोई भी थ्योरी जो बहुत ज़्यादा वाकयात को कवर करती है वो एक पावरफुल थ्योरी कहलाती है। जैसे फिजिक्स में ग्रेविटी एक पावरफुल थ्योरी है क्योंकि वो बहुत से वाकयात को एक्सप्लेन कर देती है। चीज़ों का उप, चीज़ों का ऊपर से नीचे गिरना, सोलर सिस्टम में दो बॉडीज का अट्रैक्ट करना, इस तरह जब वो काफ़ी ज़्यादा अकरेंसेस को डिफाइन कर रही है वो थ्योरी, तो वो एक पावरफुल थ्योरी फिजिक्स में कहलाती है। लेकिन फिजिक्स में तो ग्रेविटी जैसे हमने देखा कि एक पावरफुल थ्योरी है, Psychology में कौन सी थ्योरीज पावरफुल हैं? यहाँ पर जब पावरफुल थ्योरी की बात आती है तो जिक्र होता है क्लासिकल कंडीशनिंग का। क्लासिकल कंडीशनिंग एक बहुत ही पावरफुल थ्योरी है। बेसिकली क्लासिकल कंडीशनिंग है क्या कि जब भी दो वाकयात या दो चीजें इकट्ठी आपके सामने आए तो उनकी एक दूसरे से एसोसिएशन या वाबस्तगी हो जाए, ठीक है, उसे क्लासिकल कंडीशनिंग कहा जाता है। जैसे कि आपने अगर कुछ भी खाया है, उसका टेस्ट आपको अच्छा नहीं लगा, बहुत बैड एक्सपीरियंस रहा है आपका उसको टेस्ट करने से, तो वो जब दूसरी दफा आपके सामने आएगा तो ऑटोमेटिकली आपको अच्छा फील नहीं होगा। That is the classical conditioning. और ऑपरेंट कंडीशनिंग भी एक पावरफुल थ्योरी है जिसमें हम अफेक्ट ऑफ रिवार्ड को एक्सप्लेन करते हैं, रीइंफोर्समेंट या पनिशमेंट को, कि अगर आप कोई भी एक काम करते हैं उस पर आपको रिवार्ड दिया जाता है, ठीक है, आपको प्रेज किया जाता है, आप वो काम बार बार करते हैं, ठीक है। We must, uh, uh, sorry, we must remember that theories in psychological science are not as quantified. हर जो थ्योरी होती है psychology में या साइकोलॉजिकल साइंस में वो क्वांटिफाइड नहीं होती, वो प्रिसाइज नहीं होती अदर देन दूसरी साइंसेस की तरह जैसे सच एज फिजिक्स। क्योंकि जो साइकोलॉजिकल थ्योरीज होती हैं उसमें क्या होता है कि ये ज़्यादातर ह्यूमन बिहेवियर का मामला है ना, क्योंकि जो कि नंबरों में ऑपरेट नहीं करते, क्वालिटी में ऑपरेट करते हैं, ठीक है। और साइकोलॉजिकल ज़रूरी नहीं है कि हर थ्योरी जो है वो कम्प्लीटली तमाम साइकोलॉजिकल इवेंट्स को एक्सप्लेन करे, ऐसा नहीं होता।
मेजर फंक्शंस जो थ्योरीज के होते हैं psychology में वो है organisation of data and prediction. Organisation of data में क्या बात हो रही है कि आपको जो थ्योरी है वो एक कंप्लीट फ्रेमवर्क देती है, ठीक है। वो आपको आप बताती है कि ये आपका स्ट्रक्चर है, इसके मुताबिक आपने आगे डाटा को डिस्प्ले करना है। और प्रिडिक्शन में क्या होता है कि जब आप अपने डाटा को देखते हैं, आप थ्योरी को देखते हुए प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि आपके डाटा के ये रिजल्ट्स निकलेंगे, ठीक है। आप प्रिडिक्शन को जनरेट करते हैं सिचुएशंस को देखते हुए। Theories can't be tested directly, किसी भी थ्योरी को डायरेक्टली आप टेस्ट नहीं कर सकते, ना ही कोई सिंगल मैजिकल एक्सपेरिमेंट है जो कि थ्योरी को प्रूव कर दे कि ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है, ठीक है। साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट्स को परफॉर्म करते हैं थ्योरीज को टेस्ट करने के लिए, और ये जो एक्सपेरिमेंट्स हैं ये डिफरेंट अजम्पशंस पर बेस करते हैं और हाइपोथेसिस ड्रॉन होते हैं, और हाइपोथेसिस और डिफरेंट अजम्पशंस पर जब ये बेस करते हैं then hypothesis sorry theories draw होती हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक नंबर सेवन है theories and hypothesis. Theories and hypothesis की बात हो रही है, थ्योरी हम पढ़ के आ गए हैं क्या होता है, अच्छे से हमें समझ आ गया थ्योरी क्या होता है। अब हाइपोथेसिस क्या होता है? हाइपोथेसिस होता है कि जो भी हाइपोथेसिस बेसिकली थ्योरी से निकलते हैं, ठीक है। थ्योरी से हाइपोथेसिस जो है वो ड्रॉ होते हैं, यानी वो हाइपोथेसिस जो कोई थ्योरी पेश करती है उन्हें हम एक्सपेरिमेंट में टेस्ट करते हैं, और एक्सपेरिमेंट रन करने के लिए हमें कोई ग्राउंड, कोई भी स्टेटमेंट, कोई हाइपोथेसिस चाहिए होता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है different between generalisation and hypothesis. अब हमने हाइपोथेसिस भी समझ लिया कि क्या होता है, कि हाइपोथेसिस जो होते हैं वो बेसिकली थ्योरी से निकलते हैं, ठीक है। uh, कोई भी ऐसी स्टेटमेंट होती है जिसके ऊपर हम एक्सपेरिमेंट रन करके थ्योरी बनाते हैं, उसे हाइपोथेसिस कहा जाता है। अब हाइपोथेसिस क्या है और जनरलाइजेशन क्या है? हाइपोथेसिस एक स्पेसिफिकल स्पेसिफिक टेस्टेबल स्टेटमेंट होती है कि आप एवं ही कोई बात कर दें ऐसा नहीं होता। जो एक स्पेसिफिक टेस्टेबल स्टेटमेंट होगी फिर आप उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करेंगे, then you go to the theory. एक ऑब्जर्व ऑब्जर्वेबल डाटा होता है। लेकिन जनरलाइज जनरलाइजेशन में क्या होता है कि जनरलाइजेशन एक ब्रॉडर स्टेटमेंट होती है जिसको आप डायरेक्टली टेस्ट नहीं कर सकते। एग्जाम्पल्स भी दी हुई है, जैसा कि हमने एक हाइपोथेसिस बनाई है कि जो ज्यादा एज के ड्राइवर होते हैं, सिक्सटी प्लस के जो ड्राइवर्स होते हैं, अगर वो नाइट टाइम को ड्राइव करते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा ट्रैफिक में लेफ्ट साइड पे लेफ्ट साइड लेते हुए प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ सकते हैं, मुश्किल हो सकती है। क्यों? ये अब ये क्या चीज़ है? अभी एक हाइपोथेसिस है और एक स्पेसिफिक हाइपोथेसिस है, इसमें हमें हर चीज़ क्लियर की गई है, ठीक है, कि ड्राइवर की ये एज है, नाइट का टाइम है, लेफ्ट साइड को लेनी है, ट्रैफिक भी बहुत ज्यादा है, तो ये एक स्पेसिफिक हाइपोथेसिस है जिसको आप जिसकी आपको समझ आ रही है।
अब जनरलाइजेशन क्या होता है कि आप सिंपली कह दें कि जो ज़्यादा एज के लोग होते हैं उनके साथ ड्राइविंग अनसेफ है या उनकी ड्राइविंग अनसेफ है, ये एक आप जनरलाइजेशन एक टर्म यूज कर लेते हैं। जैसा कहा जाता है कि जो औरतें हैं वो ड्राइविंग ठीक नहीं करती, ठीक है। अगर आप कोई ऐसा प्रॉब्लम, सॉरी, ऐसा कोई एक्सपीरियंस आपके साथ होता है कि आपको अ, किसी भी फीमेल ड्राइवर से मतलब कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप ये नहीं कह सकते कि औरतें ड्राइविंग ठीक नहीं करती। हो सकता है कि उस ड्राइवर की शख्सियत में कोई चेंज हो, ठीक है, उस फीमेल की स्पेसिफिक उस फीमेल में। लेकिन जो हम बात ऑन द जनरल नोट करते हैं, अपने ही की अ, अपने अपने साथ हुए कि एक्सपीरियंस से करते हैं, उन्हें जनरलाइजेशन कहा जाता है। लेकिन जब हम उसी जनरलाइजेशन को आगे लेके चलते हैं, उसके ऊपर हम एक्सपेरिमेंट भी करते हैं और फिर हम उससे थ्योरी बनाते हैं एंड देन उस थ्योरी से हमारे पास हाइपोथेसिस निकलते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपने कोई एक जनरलाइज जनरल आपने स्टेटमेंट आपको आपके सामने आई, ठीक है, अ, लेकिन आपने उसको उसके ऊपर टेस्ट भी किया। टेस्ट करने से फॉर एग्जांपल, या उसमें हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि ये एक जनरल स्टेटमेंट है कि अगर बंदा थका हुआ हो, ज्यादा काम करे तो वो चिड़चिड़ा हो जाता है, ठीक है। ये आपके पास एक जनरलाइजेशन है, ये आपके पास एक जनरल स्टेटमेंट है। अब इसके ऊपर आप टेस्ट भी करते हैं। आप आप शाम के टाइम जब रात होने के करीब होती है, सारा दिन गुजर जाता है, आप किसी बंदे से रास्ता पूछे, किसी को कुछ तंग करें या कोई क्वेश्चन करें, वो इरिटेट हो आपसे, वो थका हुआ हो, तो आप क्या कहते हैं कि आपके रिजल्ट सेम निकल आए हैं, आपके वही रिजल्ट्स निकल आए हैं जो कि आपके माइंड में था, जो कि आपकी प्रिडिक्शन थी, मतलब आपका एक्सपेरिमेंट ठीक हो गया, तो वो आपकी एक थ्योरी बन गई जो कि जनरलाइजेशन से आई है। इस तरह जनरलाइजेशन और हाइपोथेसिस के में दोनों में एक रिलेशनशिप है जिसको साइंटिफिकली अप्रूव किया जाता है, और ये दोनों ही बहुत ज़रूरी होते हैं एक दूसरे के लिए। अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप जनरलाइजेशन से स्टार्ट करते हैं, जनरलाइजेशन करते हैं, फिर आप एक्सपेरिमेंट करते हैं, फिर आप उससे थ्योरी निकालते हैं, और जब वो आपकी एक थ्योरी बन जाती है तो उसके ऊपर डिफरेंट आगे लोग टेस्ट करते हैं, वो बेशक आप ही दोबारा करते हैं या और लोग करते हैं, तो वो डिफरेंट हाइपोथेसिस निकालते हैं उस थ्योरी से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि थ्योरी बनने के बाद हाइपोथेसिस आ रही है, समझ आई। नेक्स्ट आगे उन्होंने हमें बताया हुआ है क्राइटेरिया, अ गुड, सॉरी ऊपर थोड़ा रह गया, a good theory can produce many generalization and each generalization can be developed into more than one hypothesis. जैसा मैंने आपको पहले बताया कि जनरलाइजेशन और हाइपोथेसिस में एक रिलेशनशिप है और ये दोनों ही बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि एक जो गुड थ्योरी है उसके अंदर बहुत ज़्यादा जनरलाइजेशन पाई जाती है और हर जनरलाइजेशन जो होती है वो एक या एक से ज़्यादा हाइपोथेसिस को डेवलप करती है। जैसे हमने पढ़ा है ऊपर के जनरलाइजेशन पहले आप करते हैं, फिर आप एक्सपेरिमेंट और जब थ्योरी बना लेते हैं तो उस थ्योरी से डिफरेंट हाइपोथेसिस निकलते हैं, एक या एक से ज़्यादा आप उससे हाइपोथेसिस बना लेते हैं, ठीक है। क्राइटेरिया, उससे पहले बात हो रही है इंडक्टिव प्रोसेस की। इसमें वो कह रहे हैं कि जो हम ऊपर जनरलाइजेशन के बारे में पढ़ के आए हैं, इस तरह के एक्सपीरियंस को इंडक्टिव प्रोसेस कहा जाता है। और हाइपोथेसिस जो होती है वो ड्राइव हुई है इंडक्टिव प्रोसेस से, जिसको कॉमन सेंस हाइपोथेसिस भी कहा जाता है। इंडक्शन में क्या होता है कि रीजनिंग प्रोसीड करती है पर्टिकुलर डाटा से जनरल थ्योरी की तरफ, और डिडक्शन में क्या होता है कि रीजनिंग जो होती है प्रोसीड करती है जनरल थ्योरी से पर्टिकुलर डाटा की तरफ। क्राइटेरिया फॉर अ थ्योरी में बात हो रही है कि थ्योरी का के लिए क्या क्राइटेरिया है। सबसे पहले कि जो थ्योरी है वो आपकी एविडेंस पे बेस होनी चाहिए, रीजनिंग प्रोसेस या एविडेंस आपके पास मौजूद हो, ठीक है। एवं ही तो कोई इंसान उठ के थ्योरी नहीं बना देता जिसके पास उसके थ्योरी के रिलेटेड कोई एविडेंस ही ना हो, हाइपोथेसिस ही ना हो। और इसके अंदर क्या होता है कि जो भी थ्योरी होती है वो हमारे बिहेवियर और हमारी पर्सनैलिटी को प्रोसेस करती है, जिससे आगे डिफरेंट हाइपोथेसिस निकलती हैं, फिर उन हाइपोथेसिस को आप टेस्ट करते हैं, उन हाइपोथेसिस पर आप एक्सपेरिमेंट करते हैं, और थ्योरी डिफरेंट फिनोमिनास को एड्रेस करती है और लॉजिकल एक्सप्लेनेशन देती है आपको, ठीक है। जिस तरह डिफरेंट थ्योरीज हैं कि अगर बच्चे जो होते हैं वो आगे एग्जांपल आ भी रही है social लर्निंग थ्योरी में कि बच्चे अगर एक हार्श रवैया अख्तियार कर रहा है कोई उनके सामने तो बच्चे भी वैसे ही अग्रेसिव होंगे, ठीक है। तो इस तरह के डिफरेंट फिनोमिनास को थ्योरी एड्रेस करती है और उनके लॉजिकल एक्सप्लेनेशंस देती है उनकी। और social लर्निंग थ्योरी में बात हो रही है कि जो भी बच्चे होते हैं वो मॉडलिंग के जरिए मतलब अग्रेसिव होना सीखते हैं, दूसरों को देख के सीखते हैं। आप जो एक्ट उनके सामने करेंगे वो भी वही सीखेंगे। जैसा कि अगर ये एक बड़ा ही मतलब ये बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट है कि बच्चों के सामने अगर किसी डोल को हिट किया जा रहा है तो वो बच्चा भी आपको देख के ऐसे ही करेगा। और अगर किसी बच्चे के सामने आप कोई टॉय शेयर करें तो वो बच्चा भी अपने टॉय को शेयर करने की कोशिश करेगा, आपको कॉपी करेगा। डिफ्यूजन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, यहाँ एक टर्म हो, यूज हो रही है social लोफिंग। social लोफिंग क्या होता है कि जब आप सोशली गैदरिंग करके एक ग्रुप वर्क करते हैं और लेकिन आप उसके अंदर अपनी उतनी इनपुट नहीं देते जितना कि आप अकेले होते तो आप उस काम के लिए देते। मीन्स दैट ये एक्सपेरिमेंट किया गया है अगर आप ग्रुप वर्किंग हो रही होती है तो हर बंदा अपनी कम एफर्ट पुट कर रहा होता है, बजाय इसकी कि अगर उसे वो काम अकेले को दिया जाता तो वो उसमें अपनी इनपुट ज्यादा लगाता, ठीक है। और ये बड़ा अच्छा एक्सपेरिमेंट था और इसे देखा गया कि बिल्कुल इसके यही रिजल्ट्स निकले कि जब ग्रुप वर्किंग हो रही होती है तो लोग उसकी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कम लेते हैं, कि होता है कि माइंड में ये आता है ना कि कौन सा सिर्फ मेरी जिम्मेदारी है। और लेटने ने ये स्टडी किया और उन्होंने देखा कि social लोफिंग जैसे एक इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम को आप किस तरह लेबोरेटरी सेटिंग में ला सकते हैं जो कि हमें रोजमर्रा की जिंदगी से मिल रहा है, ठीक है। और इसी तरह इन्होंने आगे एक बनाया हुआ है कि थ्योरी से आपकी डिडक्शन निकलती है, डिडक्शन से आप डाटा निकालते हैं, then induction and then theory, ठीक है। और या फिर डाटा से ही आप पहले डाटा दे लें, उसके ऊपर उसका एक्सपेरिमेंट करें, देन आप थ्योरी बनाएं, देन आप हाइपोथेसिस देखें, अपने डिडक्शंस निकालें।
A good theory is fallible means that it can be disprove. Good theory वही होती है जिसको आप डिस्प्रूव कर सकते हैं। और आगे जो हमने social लोफिंग देखी, ये एग्जाम्पल देखी हमने social लोफिंग की, जब इसे ऑब्जर्व किया गया, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया, तो इसके जो भी इसका फिनोमिना था, इसको जब देखा गया और इस फिनोमिना को नाम दिया गया बाई स्टैंडर्ड बिहेवियर का। जैसा कि उन्होंने कहा कि अगर रोड एक्सीडेंट हुआ है और वहां पे बहुत ज्यादा लोग हैं तो उसकी जो भी रोड एक्सीडेंट का शिकार आदमी है, उसकी मदद करने के लिए कोई भी नहीं रुकेगा, क्योंकि उसे लगेगा कि अगला बंदा चला गया, उसे नहीं परवाह तो मुझे क्या परवाह है, ठीक है। लेकिन आप अगर सोचें कि अगर वही, अगर कहीं एक्सीडेंट हो रहा है, वहीं पर सिर्फ या एक या दो ही लोग मौजूद है, तो वो फौरन उसकी help करेंगे, वो किसी दूसरे के ऊपर रिलाय नहीं करेंगे। अगर ज्यादा लोग हैं तो आप कहेंगे मैंने नहीं किया तो खैर है, और लोग हैं बाकी help कर देंगे, ठीक है। इस तरह आप अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आप कम शो करवाते हैं जब आप जहाँ पर ज्यादा लोग होते हैं, जहाँ पर गैदरिंग होती है, जहाँ पर ग्रुप वर्किंग होती है। और अगर आप वहीं पर अकेले होंगे तो आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को शो करवाते हैं, ठीक है। ये social लोफिंग की टर्म थी जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पर खत्म होता है हमारा लेसन टू, जिसमें हमने थ्योरी को देखा क्या होता है, हाइपोथेसिस को देखा क्या होता है, हाइपोथेसिस और जनरलाइजेशन का क्या आपस में रिलेशनशिप है, एंड then हमने कुछ थ्योरीज के क्राइटेरिया के बारे में बात की। अगर आप लोग अभी भी कुछ समझ नहीं आया आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या अपने एलएमएस पे जाके अपने टीचर से क्वेश्चन कर सकते हैं। लास्ट में मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट lecture में। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।